नमस्कार मेदिती फॉल्जर आप देख रहे हमारे साथ हमारा हेल्ड सेग्मेंट सेहत नामा आज हम बात करेंगे डार्क चॉकलेट और मिल्क चॉकलेट के बारे में चॉकलेट खाने के तो काफी लोग शौकीन होते हैं आज कल मार्केट में अलग-अलग टाइप की चॉकलेट भी मौजूद है जिन्हें लोग बड़े ही चाफ से खाते हैं यही नहीं हर किसी को अपने टेस्ट के मताब़े किसी खास चॉकलेट को खाना ही पसंद होता है मुख्य रूप से इसके दो टाइप हैं डाक चॉकलेट और मिल्क चॉकलेट अकसर बात छिट जाती कि दोनों चॉकलेट में से बहतर कौन है बता देकिन दोनों की चॉकलेट के अपनी अलगी फैन फॉलाइंग होती है डाक चॉकलेट में कोको पाउडर की मात्रा असी पतिशत होती है जो की milk chocolate से जादा है इसका स्वाद आपको हलका कसेला भी लग सकता है अगर 100 gram chocolate के अंदर पाया जाता है zinc 89%, iron 67%, magnesium 58% और fiber की मात्रा भी 11% पाया जाती है तो यह आपके लिए थोड़ी सी अलग हो सकती है इसके अलावा इसमें potassium और salium की मात्रा भी सबसे जादा पाया जाती है milk chocolate में दूद और चीनी अधिक मात्रा में पाया जाता है इसके लिए milk chocolate में 100 gram में देखा जाता है कि उसमें 535 calories देखने को मिलती है जबकि dark chocolate में इसकी calories सिर्फ 600% ही आपको देखने को मिलेगी dark chocolate की तुलना में milk chocolate में आपको ज़्यादा पौशिक तद कम पाये जाते हैं इसके अलावा इसमें sugar contain भी सबसे ज़्यादा होता है ऐसे में इसका अधिक 7 आपके लिए सही नहीं है ऐसे में जानते हैं कि सहत के लिहाद से किसे खाना आपके लिए ज़्यादा बहतर होगा अगर आप भी इस बात को लेकर confused है कि दोनों मैंसे किसे चुने तो आपको बता देते हैं कि सहत के लिहाद से dark chocolate आपके लिए ज़्यादा अच्छी है चाहे metabolism को boost करने की बात हो या heart को healthy रखने तक की बात हो या blood pressure को भी control करने की बात हो हर पैमाने पर dark chocolate आपके लिए ज़्यादा फाइदे मन्द है रही बात सुआद की तो आपको बता दें कि personal choice के साब से दोनों ये chocolate आपके लिए ज़्यादा फाइदे मन्द भी हो सकती और आपको पसंद भी हो सकती है हाला कि आपको दोनों का सेवन सही मात्रा में ही करना चाहिए आज के लिए बस इतना ही ऐसी news updates के लिए बने रहे हमारे चैनल दंडगरी मीडिया के साथ दन्यवाद